हैंलो फ्रेट्स दो वाइरल में आप सबका सौगत है दोस्तों हम बहुत सारे जगर पे चाई के स्टॉल दिखाए देते चाई के शॉप दिखाए देते बड़े बड़े शॉप भी दिखाए देते तो सबसे पहले सवाल एक मन में आता है कि यहाँ पे कितने लोग चाई पीन के चोटे मोटे बिजनेस के जो मॉडल से यहां पर हम देखेंगे और साथ में अगरी कल्चर के बिजनेस के भी सारी जैनकर इस चानल पर आपको देखने के मिलेगे तो इस तरी की वीडियो को लाइक किए जएगा और साथ में चानल को सब्सक्राइब केजिगा तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे देखते थे कि एक आदमी दिन में कम से कम दो कप चाय पीता है लेकिन सबसे पहला सवाल आता है कि हर कोई आदमी आपका कस्टमर बन सकता है क्या तो उसका सीधा जवाब है नहीं क्यूंकि हर कोई आदमी आपका कस्टमर नहीं बन सकता है क्यूंकि आप आपको जो area यहाँ पे decide करना होगा आपको आपके जो targeted customer से उसको रूमना बढ़ेगा तो उसके लिए क्या क्या करना पड़ेगा तो सबसे पहले जो targeted customers यहाँ पे बहुत सारे जगह पे दिखा जाए तो क्यों रोते तो students यानि कि अगर आप students को target करते तो आपको जो colleges रहते वह पे आपकी चाय का शॉप लगाना पड़ेगा चाय लवर्स तो यहाँ पे जैसे चोपाटी जैसे area रहते वहाँ पे आपको लगाना पड़ेगा या फिर corporate employee जो भी बड़े बड़े IT companies रहते उनके बाहर जो शॉप रहते वहाँ पे आप चाय की शॉप खुलवा सकते जिसके पे आपको सबसे important चीज है कि जो profit का margin किस तरीके से रहता यानि कि एक कप चाय बनाने के लिए आपको कितना खर्चा आता है वही एक कप आप कितने रूपे में sell करते और वो sell minus जो आपका बनाने का जो खर्चा है manufacturing cost उसमें से जो आपका profit बनेगा वो कितना होगा तो सबसे यहाँ पे जो approximately investment लगती है एक लाग से देड़ लाग और कम अगर आप stall लगा रहे हो तो उससे भी कम में आपका यहाँ पे हो जाएगा काम लेकिन अगर आप shop बना रहे है तो उसका कुछ deposits वगेरा जो बाकी सारे चीजे मिला के एक लाग से देड़ लाग तक का आपका investment र रूप है मसाल का जो प्राइज है 350 रूपीज है टी पावडर का जो प्राइज है approximately 400 रूपीज पर केजी है sugar 40 रूपीज पर केजी है और milk 40 रूपीज पर लिटर है तो यही आपका raw material है उसके साथ आप जब भी एक कप चाय बनाते है यानि कि अगर आप मान लेते हैं कि वह आपको टैप वाटर यूज करते हो तो उसके लिए आपको कोई चार्ज नहीं लगेगा आपका मिल्क जो है उसमें 30 मिल्क लगता है और जैसे कि हमने देखा कि 40 रूपीज पर लेटर का था तो 30 मिल्क लगेगा तो एक कप के लिए आपको 1.33 रूपीज का यहाँ पर मिल्क लगेगा शुगर जो है आपकी 40 रूपीज पर केजी थी और आपको एक कप चाय के लिए 10 टू 15 ग्राम लगती है तो यहाँ पर 40 पैसे का जो आपको शुगर लगेगा टी पाउडर जो है वो एप्रॉक्जिमेटली 400 रूपीज पर केजी है तो कॉंटिटी जो आपको लगती है तो एक स्पून एक कप के लिए एक स्पून आप लगर लेते हो तो 2.5 तो 3 ग्याम के बीच में आपको एक स्पून की जो प्राइज हो जाएगी वो 0.87 पैसा हो जाएगी मसाला का जो प्राइज है वो लगबग 1 रूपाय हो जाएगा और लेबर कॉस्ट अगर आप दिन तो हम सब को पता है कि अगर आपका 4.8 रुपीज आता है लेकिन वही जो चाय है वो सारे जगव पे around 10 रुपए में कम से कम बिखता है तो आप अगर प्रॉफिट का एक कप का प्रॉफिट देखोगे तो 5.20 पैसा यहाँ पे आपको प्रॉफिट दिखाए देगा तो वही अगर आप देखते हो कि एक कप का 5.20 पैसे से हिसाब से अगर एक चाय वाला दिन में 300 कप बेचता है चारसो कब बेचता है 500 गब बेचता है 600 या 1000 कब चाए बेचता है और यह बेचते हैं क्यूंकि आपके आपने बहुत सारे जगवपए देखा होगा कि पांचो चिंगे पर वाँ इंडृस्ट्रिस के बाहर बिख्चते हैं तो 300 cup का profit हो जाएगा 5960 रूपीज और महिने का 46,800 रूपीज आपको मिलेगा और 400 cup का आपको महिने का 64,400 रूपीज मिलेगा 500 cup चाहे बैचके तो हर दिन आपको profit जो है 2600 रूपीज और महिने का 78,000 रूपीज आपको मिलेगा लेकिन एक बात यहाँ पे कि इसमें से और दो cost आपके आपको deduct करने होगी एक तो है आपका जो LPG cylinder आपको लगेंगे उसकी cost अगर आप साधा cylinder यूज करते हो तो 500 to 600 या 700 उपेस तक होगा एक cylinder आता है 14 kg का लेकिन most of the time आपको commercial LPG cylinder यूज करने होगे वो 19 kg इतका होता है तो 1400 to 1500 का एक रहता है और उसके साथ-साथ आप जहाँ पे भी आपने जो shop लिया है अगर stall लगाया होगे तो आपको ज्यादा rent नहीं देना होगा लेकिन अगर आप छोटी area में shop लगाया है तो आपको 10-15,000 या 12,000 रुपी जो भी आपका rent है वो उसमें से जाएगा तो लगबग अगर इसमें भी दिखा जाए तो 500 कप चायगा दिन के बेचते हो तो आपका profit आ रहा था 78,000 उसमें से अगर आप rent प्लेस आपका LPG cylinder का total cost अगर जादा भी पकड़ लेते चलो 18,000 भी पकड़ते हैं तो भी आपको लगबग 60,000 रुपीज का पर मंत का यहाँ पे profit आएगा यानि कि साल का अगर उसको multiply by 12 करोगे तो 7,20,000 रुपेज का आपका सारा खर्चा जाने के बाद एक चायवाले का profit रहेगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इस तरीके से जो टी बि अगर कुछ questions है तो आप नीचे comment box में comment कीजगा ताकि उसके उपर में भी वीडियो बनाओ